प्रभु के नाम की स्तुति हो। आज हम प्रकाशितवाक्य तीन अध्याय से वचनों को पढ़ेंगे और मनन करेंगे। फिलेदिलफिया की कलीसिया के दूत को यह कह, जो पवित्र और सत्य है और जो दाऊद की कुंजी रखता है, जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता और बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता, वह यह कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ। देख, मैंने तेरे सामने एक द्वार खोल रखा है जिसे कोई बंद नहीं कर सकता। तेरी सामर्थ थोड़ी सी तो है, फिर भी तूने मेरे वचन का पालन किया है और मेरे नाम का इनकार नहीं किया। देख, मैं शैतान के उन सभा वालों को तेरे वश में कर दूंगा जो यहूदी बन बैठे हैं पर हैं नहीं, वरन झूठ बोलते हैं। देख, मैं ऐसा करूंगा कि वे आकर तेरे पैरों पर गिरेंगे और यह जान लेंगे कि मैंने तुझसे प्रेम रखा है। तूने मेरे धीरज के वचन को थामा है, इसलिए मैं भी तुझे परीक्षा के उस समय बचा रखूंगा जो पृथ्वी पर रहने वालों के परखने के लिए सारे संसार पर आने वाला है। मैं शीघ्र ही आने वाला हूँ। जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह कि कोई तेरा मुकुट छीन न ले। जो जय पाए उसे मैं अपने परमेश्वर के मंदिर में एक खंभा बनाऊंगा और फिर और वह फिर कभी बाहर न निकलेगा। और मैं अपने परमेश्वर का नाम और अपने परमेश्वर के नगर अर्थात नए यरूशलेम का नाम, जो मेरे परमेश्वर के पास से स्वर्ग पर से उतरने वाला है, और अपना नया नाम उस पर लिखूंगा। जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है। प्रभु के नाम की स्तुति हो। यहाँ पे हम जो चिट्ठियाँ यीशु मसीह यूहन्ना को देते हैं कलीसियाओं को देने के लिए, उसके बारे में हम देखते हैं। तो प्रकाशितवाक्य में कई बातों को हम पढ़ सकते हैं जो एक दर्शन में यीशु मसीह यूहन्ना को दिखाते हैं कि अंतिम समय में, जो समय के अंत में क्या-क्या होने जा रहा है। और ये जो कलीसियाओं को वो वचन देते हैं हर कलीसिया के लिए, वो उस समय पे जो कलीसियाएं थी, जैसे ये, ये जो वचन हमने पढ़ा वो फिलेदिलफिया की कलीसिया के लिए है। तो उस कलीसिया के लिए भी ये लागू है और हमारे लिए भी लागू है। ये सारे जो कलीसियाओं को यीशु मसीह कहते हैं वो आजकल के कलीसियाओं के लिए भी लागू है। तो कई बातों को हम इससे इसमें पढ़ सकते हैं, क्योंकि यीशु मसीह के मुँह से आए हुए डायरेक्ट वचन है जो कलीसिया के लिए दिया गया है। तो यहाँ पे जो फिलाडेल्फिया की कलीसिया है, यीशु मसीह कई बातों को कहते हैं यहाँ पे अंतिम समय के बारे में। तो हम जो हैं अभी अंतिम समय में जी रहे हैं, परमेश्वर के कलीसिया सारी पृथ्वी में इस अंतिम समय यीशु मसीह के आने से पहले जो लास्ट डेज हैं उसमें हम रहते हैं। और यहाँ पे खास करके हम देखते हैं कि वापस वापस यही बातों बात को यीशु मसीह ने कहा है कि तुम मेरे वचन को तुमने पकड़े रखा, तुमने मेरे धीरज के वचन को पकड़े रखा, भले तुम में तुम्हारा ताकत जो है, तुम्हारी ताकत बहुत कम है, तुम बहुत कुछ तुमने सहन किया है, लेकिन तुमने मुझको मे, मेरे वचन को तुमने छोड़ा नहीं, तुम मुझमें बने रहे हो, बने रहे हो और मेरे वचन में तुम बने रहे हो, तो मैं भी तुम्हें, तुम्हारे लिए मैंने एक द्वार खोला है जो कोई बंद नहीं कर सकता। तो एक बात हम देखते हैं कि यहाँ पे दाऊद की कुंजी ऐसा लिखा है। तो बाइबल में अगर हम पुराने नियम के भविष्यवाणियों को पढ़ेंगे तो जब भी यीशु मसीह दाऊद के साथ संबंधित, जब के वचन में वचन यीशु मसीह और दाऊद को संबंध में वो संबंध के बारे में बात करता है, तो वहाँ पे यीशु मसीह के जो राजा होने की बात वहाँ पे करते हैं। यीशु मसीह को एक राजा के रूप में जहाँ पे भी वचन में दाऊद के साथ कनेक्शन किया है यीशु मसीह का, तो एक राजा के रूप में वहाँ पे वो प्रस्तुत होते हैं, क्योंकि यीशु मसीह जो है वो कलीसिया के लिए, कलीसिया के वो सिर हैं, वो कलीसिया के दुल्हा हैं और वो इस पृथ्वी के लिए और इज़राइल के लिए वो राजा बन के एक दिन आने वाले हैं। भले अभी वो राज्य तो उनको मिल गया है, लेकिन हम पढ़ते हैं कि पिता परमेश्वर ने यीशु मसीह को कहा, तुम मेरी दाहिनी ओर बैठो जब तक मैं तुम्हारे विरोधियों को तुम्हारे पाँव तले नहीं कर दूँ। तो यीशु मसीह अभी उस राज्य जो उनको मिल गया है, उस राज्य को पाने के लिए इंतज़ार कर रहे हैं। पिता के पिता के पास वो बैठे हुए हैं और अभी वो है इस समय में, इस चर्च युग, कलीसिया के युग में हम जो हैं, हम अभी कलीसिया के युग में जी रहे हैं। तो इस कलीसिया के युग में खास करके अभी पिता परमेश्वर प्रभु उस फोकस इस बात पर कर रहे हैं कि कलीसिया में लोग जुड़ते रहें, जुड़ते रहें, हर भाषा, हर जाति के लोग कलीसिया में जुड़ते रहें। तो हम जो हैं मसीह की कलीसिया, हम जो हैं इस दंड जो आने वाली है इस पृथ्वी पर, उस दंड से बचे रहेंगे, ऐसा पवित्र शास्त्र हमको सिखाता है। तो यहाँ पे जैसे लिखा है वर्स टेन में कि पूरे पृथ्वी पर आने वाला जो जो मुसीबत की घड़ी से मैं तुम, तुझे बचाए रखूंगा। तो बचाए रखूंगा मतलब इसमें से मुझे तो यही लग रहा है और साफ-साफ इसमें नज़र आ रहा है कि उस मुसीबत की घड़ी के द्वारा उस कलीसिया को, मतलब आखिरी दिन की कलीसिया को नहीं जाना पड़ेगा। मतलब वो जो पूरे पृथ्वी पे तो आ रहा है परमेश्वर का क्रोध, जो मुसीबत की घड़ी, जो ग्रेट ट्रिब्यूलेशन हम बोलते हैं, जो मुसीबत की घड़ी सात साल तक रहेगा इस पृथ्वी पर यीशु मसीह के आगमन के बाद, लेकिन जो कलीसिया उठा ले लिए जाने के कारण इस मुसीबत की घड़ी के द्वारा मुसीबत की घड़ी में नहीं जाना पड़ेगा, नहीं रहना पड़ेगा। यीशु मसीह यहाँ कहते हैं कि मैं तुमको, तुझे बचाए रखूंगा। और वर्स सात में भी हमने, वर्स आठ में पढ़ा कि मैंने तेरे सामने खुला दरवाज़ा रखा है। तो वह चैप्टर फोर में हम पढ़ सकते हैं कि यूहन्ना के सामने, जैसे मैं पढ़ लेती हूँ वो वचन, तो यूहन्ना भी वहाँ उठा लिए जाते हैं, हम पढ़ते हैं।
इन बातों के बाद जो मैंने दृष्टि की तो क्या देखता हूँ कि स्वर्ग में एक द्वार खुला हुआ है और जिसको मैंने पहले तुरही के से शब्द से अपने साथ बातें करते सुना था, वही कहता है, यहाँ ऊपर आ जा और मैं वे बातें तुझे दिखाऊंगा जिनका इन बातों के बाद पूरा होना अवश्य है। यहाँ पे हम देखते हैं कि ये जो यही व, यही शब्द वहाँ पे भी इस्तेमाल होते हुए हम देखते हैं कि खुला द्वार, यूहन्ना के सामने यूहन्ना देखते हैं खुले द्वार को और एक तुरही का सा आवाज सुनते हैं कि यहाँ ऊपर आ जा। तो हमारे साथ भी यही होने वाला है जल्दी से जल्दी। जैसे वर्स ग्यारह में यीशु मसीह कहते हैं कि मैं शीघ्र ही आने वाला हूँ, मैं जल्दी आने वाला हूँ, तो तुम जो है बन, मेरे वचन में बने रहो, तुम तुम्हार जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह। तो आजकल हम इस दुनिया को देखते हैं, हर देश में, भले वो आ, भारत हो या फिर विदेश का वाले देश हो, हर देश में परमेश्वर के लोगों को के विरोध बातें उठते हुए हम देखते हैं। क्योंकि सच तो यह है कि परमेश्वर के जो वचन के विरोध में लोग उठ रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा। हम अपने देश में भी ये देख रहे हैं कि कितना भेदभाव बढ़ते जा रहा है हमारे देश में, अलग-अलग धर्मों के लोगों के विरोध। लोग इतने एक नफरत भरी बात बातों में बातों को सुनते रहते हैं, उन बातों की बातों को बातों में ही वो रहते हैं। हमेशा वो परमेश्वर की निंदा करने में उनको बड़ा आनंद मिलता है। हर त, हर जगह लोग ऐसे ही हो गए हैं। जैसा हम यशायाह में एक वचन को पढ़ते हैं जो आखिरी दिनों की बात करते हुए वहाँ पे लिखा है कि पूरा पृथ्वी पर घोर अंधेरा छा रहा है, लेकिन तुझ पे प्रभु का प्रकाश उठा है, तेरा प्रकाश आया है, प्रभु का प्रभु की जो ज्योति है तुझ पर चमकी है, लेकिन पूरा जो पूरी पृथ्वी अंधकार में अंधकार छा रहा है, घोर अंधकार लोगों पर छा रहा है। तो हम इन, इस समय में, आखिरी समय में हम रहते हैं तो कुछ एक आंटी को मैंने कुछ दिन पहले बोलते हुए सुना कि मैं हमेशा ऐसा सोचती हूँ कि प्रभु यीशु, क्यों मैं इस समय में मैं पैदा हुई हूँ, क्यों इस समय में मेरा ज़िंदगी इस पृथ्वी पर कट रहा है। क्योंकि वो कह रहे थे मुझसे कि कितना लोग अपने फ़ोन एडिक्शन में रहते हैं, कितनी गंदगी, गंदी बातें, कितना ये लोग भरमाए गए हैं इस समय में शैतान से। तो जो भरमाने वाल, भरमाने वाली आत्माएँ बहुत ज़्यादा आजकल काम कर रही हैं, लोगों के मन को उन आत्माओं ने पूरी तरह अपने कब्ज़े में कर रखा है। तो हम भी, हमको भी बहुत सावधानी से रहना है, क्योंकि हम देखते हैं कि हम परमेश्वर के हैं, लेकिन यहाँ पे जैसे लिखा है कि तुझ में थोड़ा ही ताकत है, तो हम भी आजकल कभी-कभी बहुत कमज़ोर, कभी-कभी हम दिल में कमज़ोर हो जाते हैं। इसीलिए जो आखिरी दिन की कलीसिया को हम ये भी देख रहे हैं कि परमेश्वर कई लोगों को अपनी आत्मा से अभिषेक ज़्यादा आसानी से दे रहे हैं, लेकिन कई लोगों को हम आजकल सुनते हैं कि पवित्र आत्मा का जो अभिषेक है, जो अन्य भाषा का वरदान बहुत जल्दी से लोग पा लेते हैं, क्योंकि परमेश्वर भी जानते हैं कि इन आखिरी दिनों में अगर हम, हमको टिकना है तो हम, हम तभी टिक पाएंगे जब हम पवित्र आत्मा के वरदान को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करते रहेंगे। ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पवित्र आत्मा हमारे लिए बहुत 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 ज़रूरी है इस आखिरी समय में, क्योंकि मसीह लोग भी, कई मसीह लोग जिनमें पवित्र आत्मा का अभिषेक नहीं है। वैसे पवित्र आत्मा तो खैर मसीह में है, मसीह लोगों में है, क्योंकि पवित्र आत्मा अगर चले जाएंगे तो हम मसीह के नहीं रहेंगे, लेकिन पवित्र आत्मा का अभिषेक कहीं मसीह लोग, लोग नहीं पाते हैं और पाना भी नहीं चाहते हैं। और उन, उनकी ज़िंदगी को हम देखते हैं इस आखिरी समय में वो बिल्कुल वो स्थिर नहीं रह पाते हैं। जो इस समय इस, इस, अ, जो इस ज़माने का जो भी थिंकिंग है, जो भी सोच विचार है, जो भी बातों, बातों में, अ, दुष्ट आत्माओं ने लोगों को पकड़ के रखा है। क्योंकि एक बात तो हम समझ सकते हैं कि जो दुष्ट आत्माओं को का, आत्माओं का काम बहुत ही ज़्यादा आजकल बढ़ रहा है।
उस, उन बातों से अगर हमको बचे रहना है तो जैसे यहाँ लिखा है वर्स एट में कि तूने मेरे वचन को पकड़े रखा है, तो परमेश्वर के वचन और परमेश्वर की आत्मा में हमको स्थिर रहना है। इसके अलावा कोई भी, कोई और चारा ही नहीं है, हम कह सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम इन बातों में स्थिर रहेंगे तो यहाँ लिखा है कि वर्स 11 में कि मुकुट, तेरा तेरा मुकुट कोई छीन ना ले। हमारे लिए परमेश्वर ने एक मुकुट का वायदा किया है। और यहाँ पे यीशु मसीह कहते हैं कि मैं मेरे परमेश्वर के भवन में एक उसको जो भी जय पाता है एक खंभा बनाऊंगा, मतलब एक परमानेंट जगह वहाँ घर में, उस परमेश्वर के घर में हमको मिलेगा। क्योंकि हम देखते हैं कि खंभा, कोई भी इमारत में एक खंभा रहता है, वो उस पूरे इमारत को थाम, थामता है। जैसे पूरा इम, इम, वो पूरा इमारत उसमें सपोर्ट होता है, उस खंभ, खंभों से सपोर्ट मिलता है इमारत को। तो मजबूती लाने के लिए परमेश्वर हमको इस्तेमाल करेंगे उनके घर में। परमेश्वर का घर है वो लोगों से बना हुआ है। तो जब हम परमेश्वर में स्थिर रहेंगे तो हम दूसरों को भी स्थिर कर पाएंगे। परमेश्वर के घर में हम एक खंभा के रूप में यीशु मसीह हमको बनाएंगे और उनका नाम, यीशु मसीह का नया नाम ऐसा कहा है, यीशु मसीह परमेश्वर के नगर जो नया यरूशलेम है उसका नाम और परमेश्वर पिता का नाम हम पर यीशु मसीह लिखेंगे, ऐसा बताया गया है। तो एक वे में ये इसको भी दर्शाता है, किसी चीज़ का नाम अगर हम पर है तो मतलब हम उसके हो गए हैं। जैसे हमारे घर का नाम, हमारे पिता का नाम, हम वो हमारा नाम होता है। तो हम जो है पूरी तरीके से परमेश्वर का नगर का नाम हमारे पे होगा। हम परमेश्वर के उस नए यरूशलेम के निवासी बन जाएंगे। और यहाँ पे बाकी हमने जो भी कलीसिया पढ़ा, हर कलीसिया को यीशु मसीह एक एक जो इनाम की बात करते हैं, तो यहाँ पे वो इस आखिरी दिन की कलीसिया को इस इनाम की, ये इनाम देते हैं कि ये इनाम का वायदा करते हैं कि मैं तुमको, तुम पर अपना नया नाम लिखूंगा। तो हमारे लिए बहुत बड़ी महिमा, अ, महिमा तैयार है परमेश्वर के नगर में। और हम जो हैं, एक बात भी हमको जानना ज़रूरी है कि जो पुराने संत थे, संत लोग, वो सब हमारे लिए ही उन्होंने सब कुछ किया। जैसे, अ, जो माता पिता हैं वो अपने बच्चों के लिए सब कुछ करके रखते हैं कि उनका, कि वो अच्छी तरह रह पाएँ, जी पाएँ, अपना काम कर पाएँ। तो हमारे पहले जो मसीही लोग गए, उनके, उन्होंने जो हमारे लिए बनाया उस पर हम उठ के परमेश्वर के लिए हमको आगे कुछ काम करना है। जैसे उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जो भी कुछ फाउंडेशन रखा हमारे लिए, उसमें हम, उसमें हमको और भी आगे बढ़ना है। क्योंकि, अ, उस समय के जो लोग थे, जो कलीसिया के लोग थे, कई वो लोग ऐसे समझ बैठे थे कि यीशु मसीह उनके समय में आ, आएंगे। लेकिन हमको पक्का पता है अभी कि यीशु मसीह हमारे समय में आएंगे, क्योंकि जो, अ, यीशु मसीह ने कहा था, जब जो उनके चेलों ने उनसे पूछा कि प्रभु हम आपके आगमन का समय कैसे जानेंगे, तो यीशु मसीह ने बताया कि जो पेड़ों को देखो, जो फिग ट्री है उसको देखो, जो इज़राइल को देखो, मतलब वो ऐसे कह रहे थे, जो, अ, अंजीर के पेड़ को देखो और दा-, बाकी पेड़ों को भी देखो, उससे तुम समझ पाओगे। तो अभी हम इज़राइल को हम देख रहे हैं, इज़राइल के संबंधित कई बातें हो रही हैं जो एज़ेकिल अपने पत्र, अपने जो इस एज़ेकिल ने लिखा उस वचन में, जो उस भविष्यवाणी में एज़ेकिल एक युद्ध की बात कर रहे हैं, जहाँ पे कई देश जो रशिया, सीरिया, ईरान और टर्की और, और भी कुछ देश जो इज़राइल के विरोध आएगा, आएंगे वो देश, और प्रभु इज़राइल को बचाएंगे और जल्द ही उसके बाद परमेश्वर का राज्य आएगा। वो हम एज़ेकिल 38 चैप्टर में देखते हैं। तो वो युद्ध हम आ, आजकल के चिन्हों को देखते हैं, तो वो युद्ध बहुत जल्दी आने को है। अ, ज़्यादा समय नहीं होगा अभी यीशु मसीह का, यीशु मसीह के आगमन के लिए। तो हमको जैसे फिलेदिलफिया की कलीसिया को यीशु मसीह लिखते हैं, हमको भी प्रभु के साथ चलते रहना है ताकि हम थोड़ा हमारे में थोड़ा ताकत हो या बहुत ताकत हो, हम ज़रूर जय पाएँगे। क्योंकि यहाँ पे यीशु मसीह लिखते हैं कि तुम्हारा तो थोड़ा ही ताकत है, पर तुम, तुमने में, तुमने मेरे नाम को वर्स आठ पढ़ते हैं। तेरी सामर्थ थोड़ी सी तो है, फिर भी तूने मेरे वचन का पालन किया है और मेरे नाम का इनकार नहीं किया। हम में थोड़ा सा ही भले ताकत हो, परमेश्वर हमको कृपा देंगे कि हम उनके नाम का इनकार नहीं करें, कि हम हमारे विरोध में जो भी बातें आ, आते हुए हम देखते हैं, जो चारों ओर घोर अंधेरा रहता है, दुष्ट आत्माओं के काम बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। ऐसे दुष्ट, ऐसा समय जल्दी ही आ रहा है जब शैतान और उसके बुरे जो स्वर्गदूत इस दुनिया पर उतरने वाले हैं। लेकिन हम प्रभु से प्रभु से हमने ये प्रॉमिस पाया है, ये वादा पाया है कि हम उस बड़ी मुसीबत की घड़ी से हम बचाए, वो हमें बचाए रखेगा और हम प्रभु के साथ हमेशा प्रभु के घर रह पाएँगे। तो अभी हम प्रार्थना करेंगे। पिता परमेश्वर, हम धन्यवाद करते हैं। पिता, इन बहुत मीठे वचनों के लिए हम धन्यवाद करते हैं। इस वचनों से हमको बहुत ज़्यादा हम हिम्मत पाते हैं। पिता, ये वचन जो आपने कहा कि इस बड़ी मुसीबत की घड़ी से आप हमको बचाए रखेंगे और ये खुला दरवाज़ा हमने इस खुला दरवाज़ा जो जो तूने हमारे सामने रखा है, उस खुला दरवाज़ा, खुले दरवाजे से हम उठा लिए जाएँगे और हम जब तुरही फूकेगा, जब तुरही की आवाज़ को हम सुनेंगे तो हम उठा लिए जाएँगे, हम अपने नए देह को पाएँगे और हमेशा हम तेरे साथ स्वर्गीय यरूशलेम में रहेंगे। पिता, थोड़ा सा ही ताकत हम में है, हम कहीं कहीं जो कलीसिया के हम लोगों के लिए प्रार्थना करते हैं, जो हर दिन भर दिन इतना, इतने क्लेश मुसीबत को सह रहे हैं, शैतान की ताकत को सामना कर रहे हैं। पिता, वो अपने परिवारों के विरोध में जो शैतान हमला कर रहा है, उसको वो इतना, इतने मुश्किल से वो सामना कर रहे हैं। पिता, आज उन, उनके, उनको अनुग्रह मिले। पिता, पूरी तरह ये दोधारी तलवार से वो ताकत पाए। पिता, तेरे वचन से वो ताकत पाए, तेरी आत्मा से वो ताकत पाए, वो अपने मुकुट को खो नहीं दे। वो जो आने वाली महिमा को देखते हुए इन छोटे मोटी बातों को सहन कर पाए। पिता, सबको तेरे हाथों में सौंप देते हैं, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।